सूपर आर्ट एक्स चैनल में आपका स्वागत है मेरा नाम है नरेंद्र कुमार मैं आपको 12th क्लास के इकनोमिक्स बुक समस्टी अर्थसास्त्र के पहले चेप्टर के बारे में पढ़ाऊंगा इस चेप्टर में बेसिकली पांच पॉइंट है जो जानने के लिए बहुत ज़रूरी है नमबर एक है आय के चक्रे प्रवाह का अर्थ नमबर दो है स्टॉक वा प्रवाह नमबर तीन है चक्रे प्रवाह के प्रकार अर्थात वास्त्रिक प्रवाह और मूद्रिक प्रवाह और पांचवा और अंतिम पॉइंट है एक सरल अर्थ रिवस्था में चक्रे प्रवाह तो अब स्टार्ट करते हैं पॉइंट नमबर वन से आय के चक्रे प्रवाह का अर्थ बच्चों, आय के चक्रे प्रवाह का अर्थ है परिवार छेत्र और फर्म छेत्र के बीच आय का प्रवाह होना जब परिवार छेत्र फर्म के लिए अपने सेवाएं अर्थात, श्रम या पूजी या भूमी देता है तो उसके बदले फर्म कुछ पैसे देती है परिवार छेत्र को और फिर उन सेवाओं का इस्तमाल करके जब फर्म कोई वस्तू बनाती है तो उस वस्तू को बजार में बेचा जाता है और उस वस्तू को खरीदने के लिए परिवार छेत्र उस पैसे का इस्तमाल करता है जो फर्म द्वारा उसे दिया गया है और फिर वह पैसा वह आय फिर से घूम करके फर्म के पास आ जाती है इसी प्रकार के चक्रिय प्रवाह को कहते हैं आय का चक्रिय प्रवाह इस चक्रिय प्रवाह के तीन चरण हैं पहला है उत्पादन चरण, दूसरा है आय चरण और तीसरा है वै चरण उत्पादन चरण में फर्म परिवार द्वारा प्राप्त की गई सेवाओं के बदले कुछ वस्त्वों का सरजन करता है और दूसरे चरण में वह क्या करता है फर्म चेत्र परिवार चेत्र को पैसे देता है अर्थाप प्राप्त की गई सेवा के बदले उन्हें आय देता है और तीसरे चरण में परिवार चेत्र प्राप्त हुई आय का प्रियोग करता है उन वस्त्वों को खरीदने के लिए जिनका वह उपभोग करना चाहता है वह वस्त्वे जो फर्म द्वारा बजार में लाई ग प्रकार वे उस पर पैसे खर्च कर देता है जो उसे प्राप्त हुई थी इस प्रकार यह आय लोट करके फर्म के पास पहुच जाती है और यही चक्र चलता रहता है दूसरा बिंदू है स्टॉक वा प्रवा बच्चो स्टॉक वह चर होते हैं जिने एक निश्चित समय बिं इसको गोदाम में कितना वस्तू का स्टॉक था यह एक स्टॉक का एक एक एक्जामपल है दूसरा है प्रवाः प्रवाः वैचर होते हैं जिनने एक समय अबदी के दोरान मापा जाता है अर्थाथ एक पूरे वर्ष में कितनी वस्तू का उत्पाधन हुआ या एक पूरे वर्ष में कितनी आय कमाई गई यह सभी एक्जामपल प्रवाह के एक्जामपल माने जाते हैं इसको एक सटीक एक्जामपल से समझा जा सकता है माल लीजिए एक टंकी में सुभा 500 लिटर पानी भरा हुआ था ठीक 9 बजे उसके बाद एक नल चला करके उस नल से पानी निकाला गया जो टंकी से आ रहा था अब हम यह कह सकते हैं कि टंक में 9 बजे 500 लिटर पानी था यह एक स्टॉप का एक्जामपल है और आदे घंटे में टंकी से निकाला गया पानी ने चार बाल्टियां भर दी इसे कहेंगे प्रवाह चक्रे प्रवाह के प्रकार यह हमारा next point है चक्रे प्रवाह के प्रकार के दो प्रकार होते हैं एक है वास्तिक प्रवाह और दूसरा है मोद्रिक प्रवाह वास्तिक प्रवाह का अर्थ है वास्तिक वस्तु वे सेवाओं से अर्थात जब फर्म परिवार छेतर से सेवाएं प्राप्त करती है और फिर उन सेवाओं के बदले वे है कुछ वस्तुवे उत्पादित करती है और उन वस्तुवों को परिवार छेतर खरीटता है तो इस प्रकार सेवा और वस्तु का जो प्रवाह है पह कहलाता है वास्त्रिक प्रवाह इसे भोतिक प्रवाह के नाम से भी जाना जाता है दूसरी और है मोद्रिक प्रवाह मोद्रिक प्रवाह से अभिप्राय है कि जब फर्म परिवार छेतर को उसकी साधन सेवाओं के बदले भुगतान करती है अर्थात पैसे देती है और साथ ही उस पैसे का प्रियोग परिवार उन वस्तों को खरीदने में कर लेता है जो फर्म द्वारा बजार में लाई गई हैं इस प्रकार पैसा वापस घूम करके परम के पास आ जाता है इस प्रकार मोद्रा के प्रवाह को ही मोद्रिक प्रवाह कहते हैं और अब बच्छो लास्ट पॉइंट है एक सरल अर्थवरस्ता में चक्रिय प्रवाह एक सरल अर्थवरस्ता उसे कहते हैं जिसमें केवल दो छे पाई जाते हैं, एक है परिवार छेतर और दूसरा है परम छेतर, ये बिंदू बिलकुल वैसा ही है जैसा आपने point number 1 पड़ा था अर्थात फरम कुछ वस्तों का उपदन करती है परिवार द्वारा दी गई सेवाओं के साथ और दूसरी ओर फरम उन वस्तू को बजार में ले आती है बेचने के लिए उसी प्रकार परिवार छेत्र को उन सेवाओं के बदले मिलते हैं पैसे और फिर उन पैसों से वो वस्तू को खरीद करके पैसे फिर से फरम के पास पहुच जाते हैं इस प्रकार वस्तू, सेवा और पैसे इन तीनों के प्रवाओं को मिला करके कहा जाता है एक सरल अर्थिवस्था में चक्रिय प्रवाओ तो दोस्तों बच्चों आपको जैसा भी ये चक्र लगा हो उसके बारे में हमें अवश्य बताएं